आपकी किस्मत सिर्फ और सिर्फ आपके अपने हाथ में है पूरी तरह से आपके अपने हाथ में है और किसी के हाथ में नहीं है किते लोग मानते हैं यह बात सच है? सब मानते हैं, सब जूटें काप जूट बोल रहे हैं, काँ मानते हैं, हम बाते तो कुछ और करते हैं, उसकी किसमत अच्छी है, मेरी किसमत बुरी है, अरे मेरे साथ ये क्यों हो गया, मेरे साथ में वो क्यों हो गया, ऐसा क्यों हो रहा है, वैसा क्यों हो रहा है, ये चीज बदल क्यों नहीं रही है, होत तरफ उनी फ्लाट्स के सामने एक बहुत बड़ा बंगला है, a huge house, बहुत बड़ा, वहाँ पर एक बिलेनेर का बच्चा रहता है, मतलब कि अरब पती, खरब पती आदमी है, उसका बच्चा है, तो जब उस सड़क के बीच में खड़े हो करके, हम इधर देखते हैं उस बच् बच्चा जा रहा है, स्कूटर के उपर अपने पापा के साथ में बैठ करके, एक तरफ से वो बच्चा जा रहा है, बड़ी सी Mercedes, वो भी S क्लास, ऐसी वैसी नहीं, सामने एक शॉफर है, पीछे वो मज़े से बैठा हुआ है, और स्कूल जा रहा है, तो सब के मैंड में क्य अब एक दम से देखते ही, कि हां देखो, इसकी किस्मत किस्मत कितनी बुरी है, अब रियालिटी को देखते हैं, यह हमारी imagination, अब रियालिटी क्या है, उसको जर्बाँटेयों, यह जो बच्चा है, बीलेनेर का, उसका जो घर है बड़ा सा, उसमें एक बट बड़ीoof़िया वहाँ पर आकर के खड़ा हो जाता है, डेली शाम को, दो-तीन घंटे के लिए, और उस बैलकेनी में खड़े हो करके भार बच्चों को खेलते होई देखता है, और वो जो दूसरा बच्चा है, जिसको हम सोच रहे थे कि जिसकी किस्मत खराब है, वो क्या करता है डेली शाम को दो से तीन घंटे, उसके जो अपार्टमेंट्स हैं, उसके साथ में एक चूटी शी गली है, जहां पर डेली शाम को 10-15 बच्चे एखटे हो जाते हैं, और कभी पकड़ाई खेलते हैं, कभी पिट्थू खेलते हैं, कभी क्रिकेट खेलते हैं, कभी फुटबॉल खेलते हैं कुछ न कुछ खेलते हैं, और ये जो बच्चा है, जिसकी किस्मत अच्छी है, ऐसा दुनिया को लग रहा है, वो वहाँ पर अपनी बैलकोनी में खड़े हो करके उन बच्चों को देख रहा हैं, उसको वहाँ पर जाना अलाउड नहीं है, विकॉस अप मुल्टिपल रीज है, नमबर तीन उसको कहा गया है कि आपको घर में ही रहना है, भार जाना अलाउड नहीं है, इस तरहे की बहुत सारी रेस्रिक्शन से उसके उपर, वो नहीं जा सकता, उसका मन बहुत है जाने का, बोलता है, लेकिन गर वाले मना कर देता है, तो वो क्या करता है, डेली शा हमारे पैसा ही सब कुछ होता है, पैसा आजाए, पैसा आजाए, पैसा आजाए, पैसा आजाए, पैसा आजाए, पैसा आजाए, एक बच्चे को पैसे क्या लेना देना है, सोचो, बच्चे की जिंदगी में सबसे बड़ी चीज क्या है, पैसा या खेल, खेल, और वो यु से चीन लिया गया कि उसके पापा के पास उसके लिए टाइम नहीं है मुझे अपना किटए पाड़ी नहीं है जैसे जैसे से पैसाा फिशी स्द्ट अपने भी चेंज होता चला जाता है शॉपिंग यह है वह है इस सोसाइटी है पेज ठी पाटी से पता क्या-क्या है ताइम का है भाई बच्चों के ले तो उस बच्चे के बच्चा कि अपने से पचास-पचास साल बढ़े आदमियों के साथ में जा करके वो खेलता रहे गर के अंदर जितना मर्दी बढ़ा हो क्या उसको मज़ा आएगा खुशी चिन गई हसी चिन गई और वहां का पिंजरा है लेकिन पिंजरा तो है ना कैद कर दिया है मिर को यहां पर लाग करके भार नहीं निकलने दे रहे मुझे खेलने नहीं दे रहे हैं यह हला तो यह पढ़िया उस बच्चे की और वह दूसरा बच्चा है वह मज़े से अपनी जिन्दी को चीए मज़े से अब किसकी किसमत अच्छी है किसकी बुरी है जो बिलेनियर का बच्चा है उसकी किसमत खराब है उसके पास खेल नहीं है उसके पास में माबाप नहीं है उसके पास खिलोने बहुत है उसके घर में कमरा है जो पूरा पूरा खिलोनों से बढ़ा हुआ है हजारों खिलोने है और म सोचो एक बच्चे के लिए इससे खराब किस्मत क्या हो सकते है कि उसके अंदर से खिलोनों का ही क्रेज निगल जाए तो यह है अभी तक का सिनारियो अब इसको इस कहानी में हलका सा ट्विस्स ले करके आदे हलका सा मोड देते हैं इस कहानी वो जो बच्चा है मिडल क्लास बैक्राउंड का वो भी बीच बीच में पूरे टाइम नहीं जिसे खेल रहा है खेलते खेलते दो ती गहंटे के लिए खेला खेलते खेलते ठक गया, जा करके बैठा हुआ है या क्रिकेट खेल रहे हैं अभी इसकी बैटिंग आने वाली है, बैठा हुआ है तो बैठे बैठे वो उस बड़े घर की तरफ देखता है और उस बच्चे को महां पर खड़ा हुआ देखता है और मनी मन सोचता है कि उसकी किसमत कितनी अच्छी है कितने बड़े घर में रह रहे है कि हमारा ऐसा घर क्यो नहीं है हमारे पास ऐसी गाड़ी क्यो नहीं है मेरे पापा के पास में स्कूटर क्यो है Mercedes क्यो नहीं है इतना बड़ा घर क्यो नहीं है घर के अंदर इतनी बड़ी लॉन क्यो नहीं है, इतने सारे नौकर क्यो नहीं है, इतने अच्छे कपड़े क्यो नहीं है, इतने सारे टॉइस क्यो नहीं है, अब किसकी किसमत अच्छी है, किसकी बुरी है, पकड़ो इस चीज को जहां मैं जा रहा हूँ, ध्यान से देखो, ध जिस वक्त हम उन चीजों की तरफ देखते हैं जो हमारे पास में नहीं है और हम चाहते हैं तो हमारी किस्मत बुरी होती है और जब हम उन चीजों की तरफ देखते हैं जो हमारे पास में है उस मुमेंट में हमारी किस्मत अच्छी होती है ये पल-पल का खेल है एक-एक सेकिंड में किसमत बदल रही है और किसकी वज़े से बदल रही है इसकी जड़ क्या है हमारे अपने ही डिजायर्स हमारे अंदर जो डिजायर्स शुपे होए है वो है सारी की सारी जड़ तो अगर हमें अपने डिजायर्स को बदलना आ जाए त किसमत बदल जाएगी अब मैं आपको एक रियल लाइफ एक्जामपल देता हूं उसके लिए मुझे एक वोलिंटेर चाहिए यहाँ पर स्टेज पर जिसका किसी लड़की के साथ यह किसी लड़के के साथ में बहुत सीरियस अफेर चल रहा हूं और यहां पर आगर कि वो थोड़ा बाद शेयर करें में उनको प्रॉब्लम ना हो कौन आना चाहेगा आप अना चाहेंगे आज़ो क्या नाम है अपका अगस्तिन और मैं अच्छा तो आपका लड़की के साथ है फेर है लड़के के साथ है जार आपको पूछ लेना ठीक रहता है तो ऑगस्तिन कितने टाइम से चल रहा है आपका अपर साड़े थीन साल से तो आप इमाजिन करो सिर्फ इमाजिन करना है रियालिटी नहीं है कि कल वो आपको डंप कर देती है ठीक है इमाजिन करो दुनिया में कुछ भी हो सकता है तो आपकी अच्छी किसमत होगी और बुरी किसमत होगी सोच के बोलना ऐसा नहों यह वीडियो देखने के बाद नो सच मैं डंप कर दे आपकी बोलोगे जो बोलोगे ना कुछ नहीं बोलोगे बताओ अराम सोच लो अगर अगर वो किसी और के लिए इनको कल डंप कर दे मतलब के छोड़ दे तो यह इनकी अच्छी किसमत है और बुरी किसमत है मैं बस इतना सा पूछ रहा हूँ आप लोग मत बोलोगे आपको कोई डंप नहीं कर रहा है इनको कर रहा है इंको बोलने दो हाँ बताओ अच्छी किसमत है भाई यह तो गया आपकी गल्फेंट है आपर अभी नहीं है ना मैं बताता हूँ जब वापिस जाएंगे तो क्या होगा अगर मुझसे इतनी ही प्रॉब्लम है तो मुझे छोड क्यों नहीं तेटे है एक बात है मारे डिस्टाइब को अच्छी है तरह हमारा एक जीत ओली गई है आपके कि गाए लाइफ में जोगत हुदाए अच्छे कि गए अच्छे कि गए रही मैं को और रीजन्स बताओ अच्छी किसमत के भी और बुरी किसमत के भी मैं यहाँ पर क्या कर देखो ध्यान से देखना जहां इनका ध्यान गया पॉजिटिव की तरह किसमत अच्छी हो गई जहां ज्यान गया, negative के ओपर कि अम मैं क्या करूँगा, साड़े तीन साल से हम साथ में थे, मैं एकदम से अलग हो गया, तो यह अंदर से तूट जाएंगे अंदर से तूट जाएंगे बिखर जाएंगे पुरी तरीके से देवदास बन जाएंगे शुरू हो जाएंगे डेली, लवली, लवली होता है, होता है लोगों के साथ में तो यह है एक एक एक्स्ट्रीम, दूसरी एक्स्ट्रीम क्या है जैसे ही आपने इस सिचुएशन की पॉजिटिव साइड को देखा, आप क्या हो रहे हो अंदर से कम्ज़ोर हो और श्रॉंग हो रहे हो, श्रॉंग होते चले जा रहे हो अब बताएए, नेगिटिव साइड क्या है नेगिटिव क्या है, सोचो, अराम से सोचो, माइक पास ले लो एक मिनिट, इनको बोलने दो, इनका ब्रेक अब होए, आपका नहीं होए बोलिए, नेगिटिव साइड क्या है, हर सिचुएशन की, देखो, लाइफ में कभी भी है, मत सुचना, मुझे सिर्फ पॉजिटिव देखनी है पॉजिटिव भी देखो, और नेगिटिव भी देखो, लेकिन चूज करो पॉजिटिव को यह करना है तो आपने नेगिटिव पॉइंट नहीं बताया भी तक, मतलब उनसे अलग होने का कोई नेगिटिव पॉइंट नहीं है, अच्छा कोई चांस ही नहीं है बहुत बढ़िया, लेट्स किव अब बिग एंट फर इंट, यह जो फंड़ भी मैंने डिसक्स किया आप लोग के साथ में, कि एक सिचुएशन की हम नेगिटिव साइट भी देख सकते हैं, पॉजिटिव साइट भी, इसी सेम फंडे को आप कहीं पर भी लगा दो, अपने इंसान के अंदर इस पूरी दुनिया में कुछ स्ट्रेंज होती हैं, कुछ वीकनेस होती हैं, क्या कोई एक भी ऐसा इंसान है इस ओडिटोरियम में, या ओडिटोरियम छोड़ो, पूरी दुनिया में, जिसके अंदर स्ट्रेंज तो हो, वीकनेस ना हो, तो हर इंसान के अं अपनी वीकनेस की तरफ होता है तो हमारी किसमत पुरी होती है आस्मान में पंची उड़ रहा है जब तक उड़ रहा है मज़े से तब तब कोई प्राब्लम नहीं है क्योंकि वो उसका बेसे नेच्वर है उसने मचली को पानी में तेहरते होए देखा और वो मचली बनने की को जिस आदमी को देखतर के आप सोच रहे हो तो किसी 50 साल के आदमी को कि यार क्या लाइफ है बिजनस क्लास में ट्रेवल कर रहा है बढ़िया से बढ़िया गाडिया है इतना बड़ा बिजनस है इतना ये है इतना वो है वो पता है क्या सोच रहा है उस समय आपको देख करके अगर आपकी age है maybe 20-25 साल आप एक student हो आपको देख करके वो money-man सोच रहा है कि काश मेरे सर पे भी ये बाल होते है कि काश मेरे अंदर भी इतनी energy होती इतना excitement होता जो इसके अंदर है काश मेरे भी ऐसे दोस्त होते है काश मेरी भी ऐसी life होती काश मेरे वापिस से उस time में चला जाओ जब भी वो ऐसा कुछ सोच रहा है तो उसकी किसमत खराब है और जैसे उसने ध्यान दिया कि मेरे पास में क्या है business है तो इस business को पूरी इमानदारी के साथ करूँ पूरे passion के साथ करूँ जो employees हैं उनके बारे में सोचू इस दुनिया के बारे में सोचू clients के बारे में सोचू इस दुनिया में आ करके सिर्फ अपने बारे में सोच करके जाना नहीं है मरना नहीं है बलकि कुछ contribute करना है कि अगर आप आए हो इस दुनिया में बहुत लोग उसे पुछते जिन्दगी का मकसद क्या है यही मकसद है भाई आप इस दुनिया में आये हो अगर आपने किसी एक भी इंसान की लाइफ थोड़ी सी बेटर बना दी ना थोड़ी सी आपकी वज़े से किसी के फेस पे थोड़ी सी स्माइल आ गई किसी की आप जो आपकी जिन्दगी का मकसद पूरा हो इसके अलावा कुछ नहीं है कितने लोग मैरेड हैं यहां पर मैरेड है अब देखो कितना असान है चीज समझना कि जहां आपने अपनी वाइफ की बुराइयां देखने शुरू करी बुराइयां है उसके अंदर है है या नही है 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 सब के अंदर है और पता नहीं कितनी है पता नहीं कितनी है जहां आपका ध्यान अपनी वाइफ की बुराइयों की तरफ गया आपकी किस्मत फूट गई लोग समझ नहीं पारे खेल को लोग समझ नहीं पारे वो पता है क्या सोच रहे हैं कि अगर मैं उस सामने वाले बंदे की तारीफ करूँगा या उसकी अच्छाईयों का देखूँगा तो उसमें उसका फाइदा है समझो परीकी से समझो आप उस पर एहसान नहीं कर रहे हैं उसकी अच्छाईयां देख करके आप अपनी किस्मत को अच्छा कर रहे हो उसकी अच्छाईयां देख करके उसकी अच्छाई देखने से उसकी किस्मत तो बाद में अच्छी होगी पहले आपकी खुद की किस्मत अच्छी होगी समझो आपकी जिंदगी में तो इसी खुशी आएंगी, आपको अच्छा लगेगा आप रिलाक्स हो जाओगे, आपके अंदर से गुस्सा निकल जाएगा, आप शांत हो जाओगे, आप खुशी से जूम ठोगे फिर आपको सब कुछ पॉजिटिव पॉजिटिव दिखने लग जाएगा, फॉजिट प्रोसेस है ना जहां डिरेक्शन दे दी थौट्स तो भाहीं चलने लग जाएगे जहां आपको पॉजिटिव दिखना शुरू हुआ, अनलिमिटिड है नेगिटिव दिखना शुरू हुआ, अनलिमिटिड है अब चॉइस आपकी है कि कब तक नेगिटिव देखना है मैं आपको यह नहीं कह रहा कि आप पॉजिटिव देखो किसी situation की negative side को देखा, अपनी weakness इसको देखा, अपने failures को देखते रहे और उसकी positive side को नहीं देखा, तो जब तक भी आप देखोगे, एक साल तक दो साल तक, दस साल तक की आप पूरी की पूरी जिंदगी, तब तक आपकी किस्मत फूटी हुई है बिकार है, किस्मत खराब है, अपने अंदर जाग करके देख लेना आपको समझ आ जाएगा और जहां एक सेकिंड लगेगा आपको एक सेकिंड, दस साल बाद आप जाब गए एकदम से मेरी ये वीडियो देखी और आपको कोई जानवर नहीं हूँ, मैं इंसान हूँ, मैं चॉइस ले सकता हूँ दुनिया की कोई ताकत मुझे ही चूज करने से नहीं रोख सकती मैं देखूँगा इसकी पॉजिटिव साइट को इस सिचुएशन की, दुनिया देखती है नेगेटिव को देखने दो मैंने पॉजिटिव चूज किया, तो दस साल तक आपकी किस्मत खराब थी, एक सेकिंड में आपकी किस्मत अच्छी होगे एक सेकिंड में सब बदल गया नजरिये का खेल है अब मुझे बात करते करते हैं, एक बड़ा मज़ेदार सा आइडिया आ रहा है किस तरह से दुनिया देखती है और किस तरह से मैं देख रहा हूँ इस दुनिया को, अगर उसको आपको live यहाँ पर दिखाना हो, उसके लिए मुझे 2 volunteers चाहिए 1901 पूरा सुन लो, पूरा सुन लो, क्या करना है मुझे मुझे 2 volunteers चाहिए जिनकी जेब में कम से कम 5,000 रुपे हो और पुरा सुन लो एक मिनिट एक मिन sauna पुरा सुन लो आप वो 5,000 रुपे लेकर के यहां पर आओगे हम यहां पर एक गेम खेलेंगे अगर आप जीत गए एक मिनट रुकी जब अगर आप जीत गए तो आपको ध्यान से सुन लो कि होगा क्या बाद में मुझे गालिया निकालो अगर आप जीत गए तो आपको 5,000 रुपए का 10,000 रुपए मिलेगा और अगर आप हार गए तो 5,000 रुपए गया 5,000 रुपए गया आप बताओ कौन आना चाहेगा कुछ लोग वापिस होगे आप बताओ कौन आएगा आजाओ दो लोग पास दो लोग चाहिए हैं आपके पास में 5,000 रुपए यस दिखाओ अरे वाइनके बास तो बहुत है आई थिंग अमाउंट बढ़ानी पड़ेगी थोड़ी सी 10,000 कर देते हैं 10,000 का जुआ कौन कहला चाहेगा एक का दो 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 अपना दिल थाम के बैठिये भाई और बहनों आपके सामने ही कैसा खेल चुरू होने आला यह आप से पहले आपने कभी नहीं तेखा होगा यह जमूरा आपको एक ऐसा खेल दिखाएगा कि आप तब यह खुश हो जाएगी नहीं सिर्फ दो लोग दो लोग अच्छा आपक तयार हो आप ठीक है दो 10,000 पर दो कोई बाद नहीं लेस्ट गिव अपर इम और यह मजाख नहीं हो रहा है सच में जो गया सो गया आपस नहीं आने वाला अच्छा मुझे एक सिक्का चाहिए किसी कि पसमें कोई है एक रुबएगा या कोई बी आगे देख लो जी यह हेड होता है यह टेल होता है ठीक है दस हजार पर गिनने की ज़रत तो नहीं है नहीं आप प्रोफेशनल लग रहे हो यह गए मेरी जैन में मेरा मन कर रहा है लेकर बाग जाओं सेशनेशन तो होधार रहेगा बीस हजार पर आगए ओके देखो खेल सिंपल है हम टॉस करेंगे जो जीता उसके पैसे डबल जो हारा उसके पैसे क्लेए तो है यह डेस्टिदी किसमात अभी देखे है किसमत का खेल क्या होता है यह टेल है यह एड बोलिए हैड आपका टेल शुकर है दोनों ने हैड नहीं मांगा नहीं तो मेरेको अपनी जैब से पैसे देख लीजिए हैडा है मुबारको आप खार गए यह लीजिए सर यह आपकी अमान थैंक यू जी क्या नाम है अपका हरिदास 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 नाम हरिदास और काम जुआ आपका क्या नाम वसंथ वसंथ कैसा लग रहा है आपको यह सब हुआ जो आपके साथ है दिन अच्छा हुआ है थोड़ा सा खराब हो गया थोड़ा सा खराब हो गया इस उबीद में मत रहना कि यह पैसे वापस मिलने वाले हैं तो यह आपको लग रहा हो कि यह वापस मिले तो पहले ही बात थी भाई लाइफ मिलता है कि आ तुबारा से वापिस आपकी मर्जी आप देना चाहें तो देदी यह वापिस करेंगे बिल्कुल मेरी वाइफ के जैसे है वह भी यह करती है एक बार उसके हाथ पैसे पहुच गे देदी नहीं है वापिस तेदी जी थैंक यू सो मच यहां पर आने के लिए अभी अभी आपने यह देखा इसमें किसकी किस्मत बेटर लगी आपको इनकी हरिदाश जी की या दूसरो वाले हरिदाश जी की अब इसको थोड़ा आगे बढ़ाते हैं खेल को कि अभी एक बार टॉस हुआ और यह 10,000 पर जीते हैं सोचो यहां पर पांच बार टॉस होता और पांचो बार हरिदाश जी जीत जाते हैं और जो दूसरे हैं वो हार जाते हैं तब हम क्या कहते हैं किसकी किस्मत अच्छी है किसकी किस्मत बुरी है किसकी किस्मत बहुत अच्छी है और किसकी किस्मत बहुत बुरी है फ तो आप देखो मेरे नजरिये से किसकी किसमत अच्छी है और किसकी किसमत खराब हुआ पांच बार हरिदाश जी जीद गए जुए के अंदर नॉन स्टॉप इतनी सारी जंता के सामने इतने सारे लोगों के सामने सोचो उनके दिमाग में जा करके क्या बैठेगा एक सिंपलती चीज देखी जाए तो उनके दिमाग में एक चीज बैठ जाएगी कि मेरी किसमत अच्छी है इस दिन को वो जिन्दगी बर बुला नहीं पाएंगे बुला नहीं पाएंगे बैठ गया और इनके दिमाग में क्या बैठ गया कि जुए में मेरी किसमत खराब है और अगर आप मेरी नजर से दुनिया को देखो के तो किसमत अच्छी किस की और खराब किस की अपता है जो आदमी को ये गलत फैमी हो गई है अब इसको ध्यान से सुनना जिस आदमी को ये गलत फैमी हो गई है के जुए में मेरी किसमत अच्छी है उससे खराब किसमत इस पूरी दुनिया में किसी की नहीं है भाई आपको लग रहा है क्योंकि आप शौट टम में देख रहे हैं थोड़ा सब आगे बढ़ो जितने भी गैम्बलर्स है इस दुनिया में अलग अलग तरे की गैम्मिलिंग करते हैं बहुत है कोई सट्टा लगाता है कोई कैसी नो में जाकर के ता जीत गए तीश्री आप खे़ला जीत गए चौती बार खेला जीट गए चार दिन तक जीत्गए शाथ दिन तक जीत्गए क्लप है मिळी तो टुनिया में कोई विस झीट पाया है ये जूए मेरोड एनको लग लगनी ही लगनी यहिसके अनदर गलत पहहली आ गई ये लालच बढ़ गया, ये किसमत की गलत फैमी हो गई कि मेरी किसमत अच्छी है, वो फच गया, जबकि law of probability काम कर रहा है वहाँ पर, ये science है, कोई किसमत नहीं है, law of probability है, इनका पांच बार आया है, इनका भी आ सकता था, this was simple law of probability, कुछ लोगों ये गलत फैमी हो जाती है, कि हमारी किसमत कोई दूर आसमान में भगवान बैठा हुआ है, वो लिख रहा है, सोचो अगर ये बात सच है, तो कितना बड़ा मजाख है, सोचो, कि वो भगवान, जो इस पूरी की पूरी दुनिया को चला रहा है, वो इतन कोई है, जो आपकी किसमत का फैसला कर रहा है, हम खुदी कर रहे हैं, जैसे हमने चूस किया, अच्छा हो गया, इसी को कर्म बोलते है, ये चॉइस ही कर्म है, जहां आपने अच्छी चॉइस करी, अच्छा कर्म किया, जहां आपने पुरी चॉइस करी, पुरा कर्म कर दिया तो बुरा फल मिलना ही मिलना है और दस साल बाद नहीं मिलना जो लोग सोचते हैं यह नहीं है करम का खेल कि आज आज आपने कोई अच्छा करम किया उसका दस साल बाद आपको अच्छा फल मिलेगा या आज आपने बुरा किया, आपको 10 साल बात बुरा मिलेगा, आपने बुरी चोईस करी, हल मिलना शुरू, आज से हजारों साल पहले वेदों में एक बात कही गई थी, और अगर हो सके तो इसको अपने अंदर तक जाने देना, it's extremely powerful, extremely powerful, वो लोग जो सच को as it is देख रहे थ बिना किसी filter के, बिना किसी layer के, उन्होंने एक छोटी से line बोली थी, यथा दृष्टी, तथा सृष्टी, यथा दृष्टी, तथा सृष्टी, उसका मतलब क्या है, जैसी आपकी नज़र है, वैसी ही ये दुनिया है, जिस नजरिये से आप इस दुनिया को देख रहे हो, यह दुनिया वैसी ही आपको नजर नहीं आरही है, यह दुनिया वैसी ही है आपके लिए, आपके पडूसी के लिए कुछ और हो सकती है, मेरे लिए कुछ और हो सकती है, लेकिन आपके लिए सच यही है, कि आपकी दुनिया भाई ऐसी ही है, तो solution क्या है, absolutely simple, बहुत आसान ह करना क्या है अपने नजरिये को बदलना है कि अगर बाहर इस दुनिया को बदलना चाहते हो जिसको आप कभी नहीं बदल सकते तो उसका आप्शन क्या है अपने नजरिये को बदल दिया बाहर कुछ ना बदल करके अपने आप को अंदर से बदल दिया दुनिया बदल गई हमको अपने नजरिये को बदलना है नजरिया क्या है आपके बिलीफ्स हैं आपकी आदते हैं बाते सुन ली बहुत अच्छी लग रही है सुनने में लेकिन आदते नहीं बदली तो दुनिया कैसे बदलेगी आपकी जो दुनिया है वो कैसे बदलेगी possible ही नहीं है तो अब हमको जड़ तक जाना है कि ये नजरिया हमारा बना कैसे जब हमको ये समझ आएगा तभी तो हमको समझ आएगा कि इसको बदलना कैसे है दो खिड़किया है जहां से नजरिया बन रहा है आखे और कान जो भी कुछ आज तक आपने सीखा है समझा है वो और कहां से सीखा देख करके और सुन करके जो भी हम देखते हैं जो भी हम सुनते हैं अब हम चाहे या ना चाहे उस से related thoughts हमारे mind में घुमने लग जाते हैं आप चाहो भी तो उसको रोक नहीं सकते news channel पे जा करके आपने को एक news देखी जिसकी बात हो रही है चारो तरफ आपने अख़वार में जा करके पढ़ा उस news channel में जा करके देखा और सुना अब नहीं भी चाहोगे तो अगले तीन दिन तक, चार दिन तक, दस दिन तक उसी से related thoughts आपके mind में घुमने लग जाएंगे होता है नहीं होता है तो हमारा control है कहां पर thoughts पर नहीं है ये बात समझ आती है actions पर भी नहीं है ये भी बात समझ आती है तोकि act करने से पहले आपको सोचना पड़ता है जैसा सोचोगे वैसा ही act करोगे कुछ देर के लिए pretend कर सकते हो फिर वापिस अपने zone में चले जाओगे comfort zone में, अपने basic nature में तो thoughts पर भी हमारा control नहीं है actions पर भी हमारा control नहीं है लेकिन इन दोनों चीज़ों को बदलना भी ज़रूरी है क्योंकि इसके बिना बदले काम भी नहीं चलने वाला तो क्या करे? इन पुट को बदल दो अब तक आपने कुछ गलत देखा है कुछ गलत सुना है जिसकी वज़े से आपने कुछ गलत बोला है और कुछ गलत किया है, कुछ गलत सोचा है तो अगर आपने कुछ गलत ना देख करके कुछ गलत ना सुन करके कुछ अच्छा देखना शुरू कर दिया और कुछ अच्छा सुनना शुरू कर दिया तो क्या होगा? आप नहीं भी चाहोगे तो आपके माइंड में उसी से related thoughts आएंगे आप नहीं भी चाहोगे तो आपके माइंड में वैसे ही thoughts आएंगे और जैसे thoughts आ रहे होंगे वैसी ही आप बाते कर रहे होंगे वैसे ही actions चल रहे होंगे अब तक मैंने जो कुछ भी कहा आज के session में जो कुछ भी अगर उसको sum up करना तो वो क्या है बहुत simple है अच्छा देखना है अच्छा सुनना है जिससे कि आप कुछ अच्छा बोल सको और कुछ अच्छा कर सको जिससे कि आप कुछ अच्छा बन सको अच्छा बन सको